देखिए, मुझे लगता है कि BHARITYA JANTA PARTY को INDIA गठबंधन के खिलाफ अपनी हार स्पष्ट नजर आने लगी है, इसलिए इस तरीके की कार्रवाई हो रही है, इसलिए एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है। अ, हरियाणा के अंदर भी BHARITYA JANTA PARTY को साफ पता है कि अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ेंगे तो कहीं नहीं ठहरती है BHARITYA JANTA PARTY, इसलिए और दिल्ली में भी यही स्थिति है, इसलिए दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जी को बार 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 नोटिस दिए जा रहे हैं ताकि वो लोकसभा चुनाव का प्रचार नहीं कर सकें। यहाँ भूपेंद्र हुड्डा जी के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है। मैं ये पूछना चाहता हूं कि अगर ऐसा कोई मामला दर्ज है, अगर ऐसी कोई एफआईआर है, नौ साल तक भ्रष्टाचार के खिलाफ मोदी जी सो रहे थे क्या? नौ साल तक BHARITYA JANTA PARTY की सरकार क्या कर रही थी? ED क्या कर रही थी? अभी तक ये पूछताछ क्यों नहीं हुई? इस पे कार्रवाई कंप्लीट होके अभी तक तो अगर भ्रष्टाचार किया है तो सजा हो जानी चाहिए थी, अगर नहीं किया है तो छोड़ देना चाहिए था। ये नौ साल तक किसी फाइल को होल्ड करके रखना और जब INDIA गठबंधन की बातचीत चल रही है उसी वक्त पे ये सारी कार्रवाई करना, ये दिखाता है कि BHARITYA JANTA PARTY डर गई है। BHARITYA JANTA PARTY को स्पष्ट नजर आ गया है कि INDIA गठबंधन जहां जहां बन रहा है वहां वहां BHARITYA JANTA PARTY बुरी तरह हार रही है।